Hello class six, this is the next video of GK. आज हम पढ़ने वाले हैं Olympics के बारे में। So before starting the video first I want to tell you one thing that आपको सबसे पहले Olympics के बारे में जानना है। तो ये आपका होमवर्क है कि Olympic क्या है, कब कब होता है, ठीक। इसके बारे में आप डिटेल इकट्ठा करेंगे और जो भी इंफॉर्मेशन आप गैदर करेंगे उसको एक पेज में नोट डाउन करके रखे रहेंगे, ठीक। या आपके जो जीके बुक है उसके ऊपर में जो खाली स्पेस है वहाँ पे लिखेंगे कि Olympic है क्या चीज़, ठीक। Olympic को कौन ऑर्गेनाइज कराता है, Olympic कब से स्टार्ट हुआ है, कौन कौन सी कंट्रीज़ इसमें पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक। तो आज हम पढ़ने वाले हैं समर Olympic के बारे में और एक साल में कितनी बार होता है या कब कब होता है। बेसिकली एक साल में होता है, दो साल में होता है, हर साल होता है। ओके, तो फर्स्ट वन is what, ये आपका होमवर्क है ना, आ रही बात समझ में? आपको सबसे पहले Olympic के बारे में डिटेल या इन्फॉर्मेशन क्या करना है, इकट्ठा करना है, ठीक। And one more important thing, आप लोग जो भी चीज़ें खोजते हो, ढूंढते हो या जो भी समझते हैं, आप उसको शेयर क्यों नहीं करते? ग्रुप में कोई कुछ नहीं भेजता है ना, अननेसेसरी बस hi hello good morning ma'am good evening ma'am, खाली यही चीज़ करते रहते हैं, काम का चीज़ आप लोग नहीं भेजते, ठीक। और अगर ग्रुप में नहीं भेजना तो आप मेरे पर्सनल नंबर पे भेज सकते हैं, भेज सकते हो कि नहीं? पर कोई ऐसा चाहता नहीं है, क्यों? आप थोड़ा सीरियस होके पढ़ें भाई जीके को। ये आपको अभी भले आप पास हो जाओगे सिक्स्थ में सेवन्थ में, वो मैटर नहीं करता। ये जो जीके अगर आप पढ़े रहोगे तो इसको आपको लाइफ लॉन्ग याद आएगा। ये हमेशा हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम में, हर एक फील्ड में काम आता है। आ रही बात समझ में? तो जितना आप पढ़ोगे, जितना ज़्यादा इसको आप लर्न करोगे, जितना समझोगे, उतना आपके लिए बेनिफिशियल है। एक एक वर्ड में एक एक चीज़ें जो है आपको सीखने को मिलती है। पहला दिया है आपका, और ये आपको, आप लोग लकी होगे, आपके लिए मस्त आंसर भी गिवन है पीछे, है ना। सीधा आपको क्या करना है, लर्न करना है, स्टार्ट करना है, समझना स्टार्ट करना है, ठीक। और ये जो मेरा वीडियो है सिर्फ आपको हेल्प करता है कि आपको कहाँ से कहाँ तक करना है, एक्स्ट्रा बर्डन ना हो करके, ठीक है। नहीं तो सिलेबस कंप्लीट करने का क्या है, मैं तो एक वीडियो में दस पेज भी ख़त्म कर सकती हूँ, है ना। बट सिलेबस ख़त्म करना मेरा मेन मोटो नहीं है। मैं चाहती हूँ कि आप उसको समझे जाने और जैसे मैं करा रही हूँ वैसे वन बाई वन करके आप उसको पढ़ना स्टार्ट करें। Okay class, first question is which of these sports was not played in the summer Olympic game in until 2016। 2016 से पहले तक ये गेम नहीं खेला जाता था। कौन सा? रग्बी, है ना। तो रग्बी जो गेम है, रग्बी जो गेम है वो 2016 से पहले नहीं खेला जाता था, ठीक। ऐसे कुछ कुछ कंसेप्ट्स हैं, कुछ कुछ गेम्स हैं, ठीक है, उसके बारे में दिया है। जैसे आपका मैराथन होता है, उसमें कितने माइल्स तक दौड़ा जाता है वो पूछे। How far, question number four number देखेंगे। How far the modern Olympics marathon to the nearest mile? The answer is twenty six mile. कितना दौड़ते हैं? ट्वेंटी सिक्स माइल दौड़ते हैं, ठीक। और जैसे रिदम रिदमिक जिम्नास्टिक जो होता है, जिम्नास्टिक समझते हैं, हुप वगैरह लेके आ, क्या करते हैं आपको गर्ल्स बहुत सारे एक्शंस करते हैं, पोज दिखाते हैं, पोस्चर दिखाते हैं, उसको जिम्नास्टिक बोलते हैं। तो ये जो जिम्नास्टिक है, रिदमिक मतलब म्यूजिकल जिम्नास्टिक होता है, जिसमें रोप, बॉल, रिबन ये सभी चीज़ का यूज़ किया जाता है। एक और चीज़ का यूज़ होता है, वो क्या चीज़ है? मैट, हुप या विसल। तो आंसर आपका हुप, ठीक। एक हुप, रोप, बॉल, रिबन इन सब का यूज़ किया जाता है जिम्नास्टिक करने के टाइम। आप लोगों ने देखा होगा टीवी में इसका टेलीकास्ट आता है, डीडी स्पोर्ट्स में, स्पोर्ट्स चैनल या डीडी स्पोर्ट्स ऐसा करके कुछ चैनल है, वहाँ पे आता है। जैसे प्रो कबड्डी वगैरह आता था, आप लोग देखते थे? प्रो कबड्डी देखे हो? जैसे क्रिकेट आता है बेटा, क्रिकेट बहुत सारे ऐसे चैनल्स में आता है, ठीक है। वैसे ही प्रो कबड्डी आता था, वैसे आपका ओलंपिक का भी लाइव टेलीकास्ट देता है, ठीक। तो ये क्या है आपका हिंट है जिसको आपको पढ़ना है, समझना है और इसको फिल करना है। एक और आपको होमवर्क है page number thirty three four का, जो फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, ये कुछ इंडियन फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, इसके बारे में आप जानते हैं किसी के बारे में, ठीक। इसको क्या करना है आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये किन के बारे में बात हो रही है, इसको मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी, ठीक है। ये आपका ही होमवर्क है। Page number thirty five, thirty four और थर्टी फाइव ये आपका पूरा होमवर्क है। इन जो ग्रेट लेडीज़ हैं बोलना चाहिए, या जो फेमस लेडीज़ हैं, इंडियन वुमेन हैं, उनके बारे में आपको जानना है, पहचानना है और क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। आपको इसके लिए तो आई थिंक क्लूज़ पढ़ने का भी ज़रूरत नहीं है, आप पिक्चर देख के भी पहचान सकते हैं, है ना। कुछ के बारे में तो मूवी भी बनी है, साउथ मूवी बनी है, अब इंडियन मूवी भी बनी है, है ना। तो it's very very simple, I am not going to tell you who is she और ये कौन है या ये क्या करती हैं, मैं ये सब नहीं बताऊंगी। आपको जानना है, समझना है, आइडेंटिफाई करना है और क्लू को क्या करना है, फिल करना है, ठीक। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होता है या एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं, ठीक। So this is your class work और होमवर्क या जो भी समझें। पेज नंबर थर्टी फाइव तक आपको क्या करना है, बुक कंप्लीट करनी है, लर्न करना है ये चार पेजों को, और फिर आपको क्या करना है, बताना है अगर कुछ डाउट है तो। ओके क्लास, ठीक है, बाय।